हेलो और नमस्कार दोस्तों कैसे है आप से मैं हूँ आपको होस्ट गवरोगमार मेता स्वागत करता हूँ नोदेश्टप्स के नए बुड़ी में तो दोस्तों आज की बुड़ी मैं आपको बताने आ ला हूँ ट्रस्ट वालेट के यूज के बारे में तो इसमें कुछ- सब्सक्राइब कर सके तो इन सब चीजों को जो है इस वीडियो में कवर करूंगा तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा क्योंकि बहुत ही क्लियर कट तरीके से जो है आपको मैं आज वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए इसके लिए चलते हैं मोबाईल स्कीन पर अपना ट्रस्ट वालेट का इंटरफेस दिखता है जब आप उपन करते हैं तो सबसे पहले क्या होता है कि मांग चलिए कि किसी कोई का एरड्रॉप इवेंट चल रहा है तो हमें यहां पर कोई मंगाना होगा तो उसकी लिए क्या है यहां का डिपोजिट एड्रेस हमें दे कि उसे यहां से अलाव करना था जैसे मैंने सेर्च किया है तो इसको देखी इसको जो है जैस्ट एलाव कर देंगे तो यह जो है अपना बैक करके देख लेते हैं रिप्रेस करते हैं इसको तो जो अपना क्वाइन है वो यहां पर दिखाना चालू कर देगा इसी टाइप से मानके चलिए कि कोई coin है जो कि यहाँ पर आपको list में नहीं दिखा रहा है न तो उसके लिए हम क्या करेंगे simply जो है Google search कर लेंगे कोई भी coin जैसे मानके चलिए कि एक coin था minerium minerium bsc bsc इसको हम search कर लेते हैं search करने के बाद जो है sorry इसका spelling मैंने correct नहीं लिखा है minerium इसको पहले correct कर लेते हैं minerium bsc उसके बाद जो है हम किसी का विज़े से coin market cap हो गया या फिर coin geek हो गया तो मैं इसी का open कर लेता हूँ इसको open करेंगे open करने का बाद जो है यहाँ पर simply नीचे कर लेंगे न तो यह दिखी यहाँ पर finance smart chain का जो है contract address आपको मिल जाएगा इससे simply copy कर लेना है copy करने बाद वाद वापिस चलेंगे trust wallet में और यहाँ पर जाके उसे simply हम paste कर देंगे जैसे paste करेंगे है न तो थोड़ा साय search कर या देखिए यहाँ पर coin आ गया अब इसको simply जो यहाँ पर आपको allow कर देना allow करने वाद back करेंगे और यहाँ पर refresh कर लेंगे जैसे refresh करेंगे यह देखिए minorium bc यहाँ गया तो इस type से जो है आप कोई भी coin को यहाँ पर add कर सकते हैं और address copy करने का simple fund है मानके चलिए कि आप seal token को मंगाना चाहते हैं तो receive वाले बटन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से जो इसका address copy करके जहाँ भी आपको डालना है जहाँ भी मांग रहा है वहाँ पर इसे हम paste कर देंगे यह हो गया दोस्तों आपको कोई भी coin को add करने का तरीका अब दोस्तों दूसरा चीज यह हो गया कि जैसे मानके चलिए कि जो आपका trust wallet उसमें keyword fresh man होता है इनकेस अगर आपका mobile गुम हो गया या फिर crash हो गया तो उसे दूसरे में रिकवर करने के दोस्ते हम कैसे लेंगे सिंपली सेटिंग में जाएंगे कि मल्टी कोई वालेट में क्लिक करेंगे और फिर से चलते हैं multi coin में क्लिक करते हैं और यहां से जाकर यहां पर जो यह देख रहा है नो option यहां पर आपो क्लिक करना मैं क्लिक नहीं कर रहा हूं क्योंकि यह security region है इसमें आपको 12 अंग का recovery fresh रहता है यहीं से जाकर उस चीज को copy कर लेना या फिर screenshot ले लिजे उसके बाद जो है drive या फिर किसी भी जहां भी आपा stories करना चाहते हूं आपा store कर लिजे ताकि in future जब भी loss हो mobile तो उसे हम recover कर सके login करके क्योंकि इसमें और कोई माधियम नहीं है recover करना है कोई भी login ID password नहीं होता है यह 12 अंक के recording phrase ही होते हैं जिससे आप trust wallet को recover कर सकते हैं उसके अलावा हम बात करते हैं कि जैसे मानिक चलिए कि आपने किसी भी क्वाइन को मंगा लिया अब जो है आपको उसे किसी exchange पर send गरना ताकि उससे आप withdraw कर सके है जो भी करना चाहिए उसके लिए कर सके तो सबसे पहले आपको जो है यहाँ पर smart chain BNB होना पड़े उसके लिए करना क्या है कि BNB में जाना है और receive पर click कर देना है इस address कोपी करके जहां से भी आप मानग चलिए कि BNB send कर रहे है वहाँ पर इस address को paste कर देंगे तो जैसी paste करेंगे तो यहाँ पर जो है trust wallet पर आपका 5-10 मेरट में BNB आ जागा उसके बाद क्या करना है BNB पर click करके इस option पर click करना है और यहाँ पर click करना है swap to a smart chain BNB to smart chain BNB convert करना पड़ेगा क्यों कि smart chain BNB अगर आपके trust wallet में रहेगा तभी कोई भी coin कोई भी coin मांग चली कि आपका इत्रम ही है इसको आप मांग चली send करना चाहते हैं send करने जाएंगे तो इसका जो एक fees होता है ओ smart chain BNB आपका balance group में रहेगा तभी जो है cut पाएगा और आपका जो coin है ओ send हो पाएगा इसलिए जो है BNB आपको यहाँ पर रखना उसके बाद उसे convert करना smart chain BNB में ताकि किसी भी coin को आप यहाँ से भेज सके थोड़ी सी fees deduct करवाके तो दोस्तों यह हो गया इसका basics और उसके अलबा जो trust wallet में थोड़ा आपको सौधानी भी रखना है जैसे आप यह coin देख रहे हैं जो मैंने अभी add किया यह जो है आपका फरजी coin है इसको कोई मतलब नहीं आपको देख के लए क्या बापरे पांच लाख मैंने तो यह अंत कमा लिए just add करके तो यह जो है कुछ नहीं है आपका just focus focus बोलते है just देखने के लिए है तो इसे simply क्या करें यहाँ पर जाएं और search कर ले minorium और इसको यहाँ से जाके off कर दें तो यह coin आपको यहाँ पर show करना बंद कर देगा उसके अलावा जो चौंथा चीज है जैसे मानग चली कभी कोई-कोई coin show नहीं होता है तो आपको प्रेफरेंस भी अलग-अलग करके आप उस coin को ला सकते है जैसे यह अलग-अलग देख लीजी अलग-अलग यहाँ पर currency है जैसे USD है, BNB है और आपका अलग-अलग currency है उसको आप set करके कभी भी मानग चली कोई-कोई-कोई अलग फॉर्मेट में होता है, यहाँ सी आपको दिख जाएगा, ठीक है तो दोस्तों यह हो गया Trust Wallet का Basics, उमीद करता हूppensz यह आपको समझ में आ गया होगा, तो ठोड़ा स़ लाइक जरूर कर किया है बट यह बेसिक चीजना बहुत हेल्प करता है और कभी बार यह हो जाता है कि चोटी-चोटी चीज़ों चलते ही ना आपको ट्रेडिंग करने में दिक्कत होने लगता है इसी के वज़े से मैं जब ट्रेस्ट वालिक पर वीडियो बनाया तो उम्मीद करता हम दोस्तों करने इसे टीमेरेगा बैया बैया के वाल्यों।